सभी का आपके अपने चैनल civil engineer's bro पे बताने वाले इस वीडियो में btscje से लेटेस्ट न्यूज़। जी हाँ दोस्तों, आ, एक बिहार सामान्य प्रशासन विभाग द्वारा एक नोटिस जारी किया गया है। उसमें बताया गया है कि लगभग दस हज़ार लोग मिलकर जितने भी बिहार के पॉलिटेक्निक कॉलेज है सभी में आग लगा दिया जाएगा। अब पता है कि यह इतना बड़ा कदम कैसे उठाया जा सकता है, तभी उठाया जा सकता है जब भरोसा उठ जाए सरकार से, प्रशासन से, अधिकारी से, सबसे, और उनके साथ बराबर धोखा हो रहा हो, इसलिए वो इस मतलब कि बड़े कदम को उठाने के लिए विवश हो चुके हैं। तो चलिए पूरा मामला क्या है ऑफिशियली आपको आ, दिखाने और बताने का प्रयास करेंगे। लेकिन इन्होंने जो कदम उठाने का प्रयास किया है यह आ, आ, सही कदम उठाया है। तो चलिए देखते हैं। ज़्यादा दोस्तों देख पा रहे हैं, यह जो है बिहार प्रशासन सामान्य प्रशासन विभाग द्वारा जारी किया गया है और साफ साफ तौर पे विषय में लिखा गया है इंजीनियर विक्की बादशाह द्वारा आगामी 15 मई 2022 को 10,000 अभ्यर्थियों के साथ राज्य के सभी सरकारी पॉलिटेक्निक संस्थानों में आग लगाने की चेतावनी के संबंध में। तो ये जो विक्की बादशाह है, इन्होंने जो ईमेल किया है विभाग को, यह बहुत ही अच्छा किया है। मैं इनके सोच को और उन इनके जो इनका जो यह जो है मतलब कि ये जो कदम है या इनके हम सराहना करते हैं, क्योंकि देखिए बिहार प्रशासन विभाग जो यह जारी किया है, ठीक है, ये चीज़ इनको तुरंत दिख गया, लेकिन बच्चे द्वारा जो परेशानी से रिलेटेड अपने परेशानियों को जो है ईमेल के माध्यम से पहुंचाने का प्रयास करते हैं, वो चीज़ इनको नहीं दिखता है, ठीक है। अब बात यह है कि अगर बिहार में पॉलिटेक्निक कॉलेज नहीं रहेंगे, ठीक है, तो आपको आपको जो बच्चों द्वारा जो मांग किया जाता है बहालियों को लेकर, वो भी नहीं मांग किया जा रहा जाएगा। आपके लिए भी तो बहुत बढ़िया है, सरकार के लिए भी बहुत बढ़िया है। आप ना आप परेशान होंगे ना बच्चे परेशान होंगे। बच्चे कॉलेज में जाते हैं, डिग्री लेकर रख लेते हैं, उनको नौकरी आप देते नहीं हैं, नौकरी जो भी आता है उसको अटका देते हैं, घुसखोरी के घुसखोर कुछ घुसखोर द्वारा आ, आ, सीट को बेचवा देते हैं, सीट बिक जाता है, गरीब परिवार का जो बच्चा है वह पीछे ही रह जाता है, ठीक है। वो बहुत सा बड़ा सपना लेकर आ, ये ये मतलब पॉलिटेक्निक बीटेक ये सब करके निकलता है और वो देखता है क्या है कि अभी भी जो है हमारे पास अगर पैसा नहीं रहा तो हम जॉब नहीं कर पाएंगे बिहार में, और ऐसा ही होता रहा है। बीटीएससी में भी बीस से तीस लाख में एक सीट को बेचा गया है, इसलिए इतना बड़ा जो है कि कटअप उठा है और बहुत अच्छा कदम है। मैं इनके इनके डिसीजन को सराहना करता हूँ, क्योंकि अगर कॉलेज ही नहीं रहेंगे तो बच्चे डिमांड नहीं करेंगे नौकरी का, सरकार का भी टेंशन खत्म हो गया है, तो फिर सरकार को इसमें क्या दिक्कत है, कोई दिक्कत होना ही नहीं चाहिए। देखिए चौदह पाँच दो हज़ार बाईस को यह जारी किया गया था। क्या लिखा गया है पहले आपको बता दूं। निर्देशानुसार इंजीनियर विक्की बादशाह से प्राप्त ईमेल की छायाप्रति संलग्न किया गया है, उनका ईमेल भी इसमें संलग्न किया गया है, शामिल किया गया है, वो भी आपको बताएंगे कि वह वास्तव में ऐसा है या फिर ये फेक है। विषयांकित आवेदन के अनुसार राज्य सरकार द्वारा बिहार तकनीकी सेवा आयोग के कनीय अभियंता के पद पर गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक अभ्यर्थियों को 40% का आरक्षण दिया गया, जिससे माननीय उच्च न्यायालय द्वारा समाप्त कर दिया गया। उसके विरुद्ध आवेदनकर्ताओं द्वारा 15 मई 2022 को दस हज़ार अभ्यर्थियों के साथ राज्य के सभी सरकारी कॉलेजों को संस्थानों में आग लगाने की चेतावनी दी गई है, जो कि बहुत बड़ा, बहुत अच्छा किया गया है। ये हम सब बेटिंग भाइयों के द्वारा ही कर दिया जाना चाहिए था, क्योंकि आप लोग देख रहे हैं कि सरकारी कॉलेज से पास करने के बाद भी नौकरी नहीं मिल पा रहा है और फर्जी एआरसी में देख लीजिए, पीआर में देख लीजिए, फर्जी ही भरे हुए हैं और जो जेन्यून बच्चे हैं बहुत कम मात्रा में हैं। ठीक है, सिर्फ और सिर्फ फर्जी को भर लिया गया है, पैसा लेकर चाहे जो लेकर, वेरिफिकेशन भी हो रहा है, निकाला जा रहा है, लेकिन जो जेन्युइन बच्चे हैं उनको लिया नहीं जा रहा है, बेटिंग को आ, बेटिंग को अप्रूवल देकर निरस्त कर दिया जा रहा है। ये क्या रवैया है? आप कॉलेज को बंद कर दीजिए, ठीक है, कॉलेज ही नहीं रहेंगे, बच्चे उम्मीद में नहीं रहेंगे ना आपसे डिमांड करेंगे नौकरी का। अगर कॉलेज रहेगा, बच्चे पास करेंगे तो उम्मीद तो रखेंगे कि हमें बिहार गवर्नमेंट अपने ही शहर में, अपने ही स्टेट में नौकरी करने का, सेवा करने का मौका मिले। तो ऐसा हो नहीं रहा है। आप तो है जो है कि घुसखोरों को सीट बेच देते हैं, तो गरीब छात्र करे तो क्या करे, कहाँ जाए? तो बहुत अच्छा ये कदम उठाया गया है। हम मैं कहता हूँ कि बिहार के जितने भी पॉलिटेक्निक, बीटेक कॉलेज सबको जला देना चाहिए। अतः अनुरोध है कि उक्त के संबंध में त्वरित आवश्यक ये, ये जो आ, किया जाता है वैसा ही है। अब देखिए नीचे में उनका जो है विक्की कुमार का जो यहाँ पे है ईमेल है, देखिए फॉरवर्ड किया गया आगामी 15 मई को गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक कॉलेजों में आग लगाने की चेतावनी दी गई। इमरजेंसी मैटर है और सब्जेक्ट फॉरवर्ड किया गया है, इस ईमेल से किया गया है जो कि आप देख पा रहे हैं। आप इसको मैं थोड़ा हाइड कर दे रहा हूँ। आगे है आगामी 15 मई को गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक कॉलेज में आग लगाने की चेतावनी, ठीक है, चीफ सेक्रेटरी रामशंकर ऐसे करके है। नीचे में क्या लिखा गया है वो दिखाते हैं आप। आपातकालीन चेतावनी क्या है। महोदय, हम लोग बिहार तकनीकी सेवा आयोग btsc कनीय अभियंता जेई अभ्यर्थी हैं। हम सभी जेई अभ्यर्थियों की तरफ मार्मिक गुहार है कि इस आवेदन में btsc je की नियुक्ति प्रक्रिया से संबंधित महत्वपूर्ण विनती है जिस पर ध्यान आकृष्ट किया जाए। महोदय, btsc je की नियुक्ति प्रक्रिया तीन वर्षों से लंबित है, दिन पर दिन उलझती जा रही है। हाल ही में उन्नीस अप्रैल को हाई कोर्ट द्वारा btsc je की नियुक्ति में forty percent Bihar government polytechnic आरक्षण को समाप्त कर दिया गया, जबकि नियुक्ति प्रक्रिया अंतिम चरण में है। महोदय, हम लोग बिहार के गरीब मेधावी छात्र हैं, एंट्रेंस एग्जाम उत्तीर्ण करके गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक कॉलेज से डिप्लोमा करते हैं। बिहार सरकार ने राजकीय पॉलिटेक्निक से उत्तीर्ण गरीब मेधावी छात्रों के लिए नियुक्ति में 40 परसेंट का आरक्षण दिया। इसके लिए हम सभी अभ्यर्थी बिहार सरकार को तहे दिल से धन्यवाद देते हैं। महोदय, अभी हाल ही में हाई कोर्ट के द्वारा फोर्टी परसेंट आरक्षण को समाप्त कर दिया गया, जिस कारण से हम सभी बिहार गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक के अभ्यर्थी btsc je के चयन सूची से बाहर हो जाएंगे और हम लोग का भविष्य अंधकार में हो जाएगा, क्योंकि प्राइवेट पॉलिटेक्निक की अपेक्षाकृत गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक के छात्रों का अंक कम होता है। वास्तव में यह सही बात है। महोदय, चेतावनी है कि अगर जल्द से जल्द बिहार गवर्नमेंट अभ्यर्थियों के हित में फैसला लेते हुए आगामी पंद्रह मई से पहले नियुक्ति प्रक्रिया शुरू नहीं की गई तो आगामी पंद्रह मई को हम सभी दस हज़ार अभ्यर्थियों द्वारा।
बिहार के सारे गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक कॉलेजों में आग लगा दिए जाएंगे, एक साथ आग लगा दिए जाएंगे। यह बिहार का सबसे बड़ा ऐतिहासिक घटना होगा जिससे पूरा बिहार कांप जाएगा। हम सभी अभ्यर्थियों ने इस घटना को अंजाम देने के लिए सारी तैयारी कर ली है। महोदय, आपसे मार्मिक गुहार है कि जल्द से जल्द आगामी 10 मई से पहले गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक अभ्यर्थियों के हित में फैसला लेते हुए नियुक्ति प्रक्रिया शुरू किया जाए, अन्यथा आगामी 15 मई को सारा गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक कॉलेज में आग जल उठेगा, जिससे जिस जिसका संकेतिक फ़ोटो अटैच कर दिया गया है। देखिए, जलाने का जो भी फ़ोटो है इसको भी ऐड कर दिया गया है। तो जिनके भी द्वारा यह कदम उठाया गया है, निवेदन किया गया है, बहुत अच्छा किया गया है, ठीक है। ऐसे आप जब सीधे आ, साफ दिल से, सीधे मन से अगर गुहार लगाते हैं सरकार से, तो वो आपका आवाज़ नहीं सुनती है और यहाँ तक कि क्या होता है नतीजा वो भी नहीं पता चल पाता है। और इन इन भाई साहब ने जो भी किया है बहुत ही अच्छा किया है। बिहार में गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक या जो भी है, जिन जिनकी बहालियाँ आती ही नहीं है, बहालियाँ आती भी है तो वह जो है फर्जीवाड़े के सपुद्र फर्जी फर्जी को सुपुर्द कर दिया जाता है कि आ बेटा तू भी जॉब कर, यहाँ के जो पॉलिटेक्निक कॉलेज है ये तो काबिल ही नहीं है, इसके छात्र क्या बनेंगे इंजीनियर, ठीक है। तो बहुत अच्छा काम किया गया है। आ, जितना जल्द से जल्द हो इस पे अमल करते हुए विभाग को आ, मतलब कि आगे का जो है कि सूचना देना चाहिए, ठीक है। अन्यथा ये जो भाई द्वारा, जो इंजीनियर विक्की द्वारा जो कदम उठाने की बात कही गई है वह जल्द से जल्द उठा लिया जाए। चलिए, उम्मीद करते हैं वीडियो देखकर सुकून मिला होगा कि बहुत सारे बच्चे हैं जो कि इस चीज़ के लिए लगे हुए हैं 40% आरक्षण आरक्षण को लेकर। तो चलिए इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। आगे की वीडियो को देखने के लिए बने रहिए हमारे चैनल पे। धन्यवाद।